इस मेडसीन का उपयोग थाइराइड की समस्या में उपयोग किया जाता है चलिए अब हम आपको बताते हैं थाइराइड कितने परकार का होता है पहला जो हमारा होता है हाइपर थाइरोडीजम और दूसरा होता है हाइपर थाइरोडीजम इसे आम तोर पर सभी लोग जानते हैं मोटा करने वाला थाइराइड और पतला करने वाला थाइराइड और इस मेडिसीन का उप्योग किस परकार की दिक्कत मरीज को क्या तकलीप रहती है क्या दिक्कत रहता है या फिर मरीज को कौन सा रोग रहता है या फिर डॉक्टर के द ना टेबलेट लेना होता है, कितनी एज से कितनी एज के एकॉर्डिंग इस दवा का डोज डॉक्टर के दौरान निर्धारित करके दिया जाता है, इसके बारे में हम आपको पूरा डीटेल से हिंदी में आपको इस वीडियो में हम पूरा डीटेल से बताएंगे, में सूजन की समस्या आ जाता है, यानि गर्दन के पास में स्वैलिंग की समस्या हो जाता है, यह हर्मोन को रिलीज करने का काम करता है, ती थिरी और टी फॉर नामक हर्मोन को रिलीज करता है, यह जो हर्मोन होते हैं, यह हमारे मेटाबोलिजम को रेगलोट करने का काम करते और जैसे कि अगर ये जो थाइराइड का हार्मोन है अगर ये गरबड़ हो जाए तो हमारे बॉड़ी में यानि हमारे सरीर में तुमाम दिक्कत, तुमाम बीमारिया, तुमाम परकार की जो समस्याएं है वो होने लगती हैं जैसे कि अगर किसी को हाइपो थाइरेडीजम की समस्या होता है तो उसमें क्या होता है कि हाइपो थाइरेडीजम वो कंडिसन होता है जिसमें हमारा थाइराइड ग्लेंड बहुत कम हार्मून बनाता है इसके कारण क्या क्या समस्या होता है चलिए जान लेते हैं जैसे कि आप आप कोई काम करेंगे या फिर कोई कहीं जाएंगे या फिर कहीं जा रहे हैं तो अगर रास्ते में आपको रुक रुक कर जाना पड़ेगा आपकी बाड़ी एकदम बीकिनस के जैसा महसूस होने लगेगा आपके बाड़ी में एकदम ठकावट के जैसा होने लगेगा आपका जो दिल का धड़कन है वो सिलो हो सकता है, आपके नाखोनों का पतला होना ये भी एक परकार से इस समस्या में आता है. और जैसे कि आपके जोडों जोडों में दर्द रहेगा मास्पेसियों में अकड़न की समस्या रहेगी जब आपको एक परकार से कहीं जा रहे होंगे तो आपके गाठों में काफी ज़्यादा दर्द रहेगी आपको उठने में बैठने में आपके पैरों के पैरों के पैरों क क्या होगा आपके बाल भी बहुत ज़्यादा जड़ने की समस्या आ जाएगा और आपको कभी-कभी ठंडक के जैसा महसूस होने लगेगा और कभी-कभी आपको क्या देखने को मिलेगा जो आपकी तचा है यानि जो आपका इसकीन है इसमें एक परकार से सूखापन आने की सम समस्या हो जाएगा और आपके इसकीन पर खुजली के जैसा होना वाली समस्या होने लगेंगी यानि आपके इसकीन पर खुजली के जैसा महसूस होने लगेगा इस समस्या में और जैसे कि आपके आखों के नीचे या फिर आखों में सुजन की समस्या हो जाना आपको बार बार भूलने की जैसा समस्या हो जाना आप बार बार भूलने लगेंगे आपको कनफ्यूजिंग की समस्या रहेंगे आप कोई किसी से बात करेंगे या फिर आपको किसी बात को लेकर हमेशा अपने दिमाग में कनफ्यूजिंग सा रहेगा या काप कनफ्यूज रहेंगे तो ये भी समस्या हो सकता है इस परकार की समस्या हाइपो थायरेडिजम में हो सकता है और दूसरा जो होता है हाइपर थायरेडिजम की चली है अब हम आपको पताते हैं हाइपर थायरेडिजम की क्या क्या समस्या होती है हाइपर थायरेडिजम वो कंडिसन होता है जिसमें हमारा धड़कन है ये भी बढ़ सकता है और जैसे कि समस्या में आपको एक चीज और देखने को मिलेगा आपको भूक तो बहुत ज़्यादा लागी यानि आप खाना भी बहुत ज़्यादा खाएंगे लेकिन अगर आपका जो वजन है न वो घटता रहता है यानि आपका वजन बढ जिवसाच चिड़ चिड़ा पन के जैसा महसूस होने लगता है घबड़ा हट के जैसा महसूस होने लगता है और आपको नीद नहीं आएगा और आपको एकदम घबड़ा हट के जैसा महसूस होगा अगर आप किसी से बात करेंगे तो आपको एकदम चिड़ चिड़ा पन के जैसा हो जाएंगे छोटी छोटी बात पर आप गुसा हो जाएंगे तो ये सारी समस्याइं होती है और आपको अधिक पसीना आने के भी समस्या रहती है इस परकार की समस्या हाइपर थाइरोडिजम में हो सकता है इन दोनों समस्याओं में ये मेडिसीन काफी अच्छा काम करत ये मेडिसीन डॉक्टर के दौरा इन परकार की समस्या या हमने आपको जो दिदकत जो परिसानी बताया है इन सारी समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर के दौरा ये मेडिसीन काफी ज़्यादा मरीज को पेसकराइब किया जाता है जब किसी को थाइराइड की समस्या र रहता है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाता है यानि जड़ से ठीक होने का काम ये मेडसीन करता है और जैसे कि जो थाइराइड की समस्या होता है थाइराइड की समस्या महिलाओं में जदा देखा जाता है पूरसों में कम और महिलाओं में थाइराइड की समस्या जदा होता है चलिए हम आपको इस मेडिसीन के डोज के बारे में बताते हैं इस मेडिसीन का डोज क्या होता है जैसे कि जो मेडिसीन का डोज होता है यह डॉक्टर के दोरा मरीज की दिक्कत और उसकी समस्या और उसकी एज और उसके बाडी वेट को देखते हुए डॉक्टर अपने को डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए बताया जाता है चलिए अब हम आपको इस मेटसीन के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं जैसे कि जो इस मेटसीन का साइड इफेक्ट होता है वो कोई खास साइड इफेक्ट नहीं होता है बट अगर आप ये मेटसीन ओबर डोज की मातरा में लेंगे तो आपको नीद की समस्या आ सकता है आपके सीर में दर्द हो सकता है आपको नोजिया की समस्या हो सकता है आपको भूमेटिंग की समस्या हो सकता है आपको खुजली के जैसा आपके स्कीन पर महसूस हो सकता है इसके अलावा यद आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से आप जाएं आप अपनी दिक्कत परेसानी बताएं उसके बाद में कोई भी दवा कोई भी मेडिसीन ने कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी मेडिसीन खुद से उप्योग ना करें